क्या है विकास दुबे के एनकाउंटर का सच, जानेंगे इस वीडियो में। चलो आओ वीडियो शुरू करते हैं। दस जुलाई दो हज़ार बीस सुबह सात बजे से लेकर सात बजकर पंद्रह मिनट के बीच विकास दुबे का एनकाउंटर हो जाता है। क्या यह एनकाउंटर एक एनकाउंटर था? क्या है इसके पीछे का सच, जानेंगे इस वीडियो में। दस जुलाई तीन बज के पंद्रह मिनट झांसी। झांसी में तीन बज के पंद्रह मिनट के करीब मध्य प्रदेश की पुलिस एस टी एफ जवानों सहित विकास दुबे को यू पी पुलिस के पास सौंपती है। झांसी से लगभग दस गाड़ियों का काफिला निकल पड़ता है, परंतु महाकाल के मंदिर उज्जैन से मीडिया कार्यालय भी साथ में चल पड़ा। दो एस टी एफ जवानों के बीच में बैठे हुए विकास दुबे अब झांसी से रवाना हो गए और मीडिया भी पीछे पीछे चलती जा रही है। अब जैसे ही कानपुर के दरवाजे के नज़दीक गाड़ियों की पहुंचने की स्थिति आ जाती है, रायपुर बॉर्डर, यह लगभग कानपुर की जुडिशरी से उन्नीस किलोमीटर पहले पड़ता है। वहाँ पर एक टोल नाका है जहाँ पर गाड़ियाँ चेकिंग के लिए रुकी। वहाँ पर लगभग शुरू की सारी गाड़ियाँ चली गई और अंत की एक गाड़ी खड़ी रही जिसके पीछे मीडिया की गाड़ी खड़ी हुई थी। यह सब लगभग छः बज के पंद्रह मिनट के करीब देखने को मिला। कुछ समय बाद यह सारी गाड़ियां टोल नाका से लगभग पाँच किलोमीटर आगे जाके खेत के इलाके में पहुंच जाती हैं, जहां पर विकास दुबे का एनकाउंटर हो जाता है। लगभग सात बजे के करीब बैरिकेड खुलने से पता चलता है कि विकास दुबे का एनकाउंटर हो गया है। जब मीडिया वहां पे पहुंचता है तो पाया जाता है कि विकास दुबे की गाड़ी पलटी हुई है और विकास दुबे का एनकाउंटर हो गया है। और पुलिसकर्मियों ने बताया कि विकास दुबे ने रिवॉल्वर छीनने की कोशिश की और फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बीच में विकास दुबे का एनकाउंटर हो गया। अगर इस परिस्थिति को थोड़ा गहराई से देखा जाए तो बहुत सारे प्रश्न चिन्ह यहाँ पे लग जाते हैं। उसमें से पहला प्रश्न चिन्ह, जब कोई नहीं था तो विकास दुबे सरेंडर करने के लिए तैयार थे। गाड़ियों को ले जाते समय यह पता चलता है कि पहली कुछ गाड़ियाँ और अंतिम कुछ गाड़ियों के बीच में विकास दुबे की गाड़ी पलट गई है और दो एस टी एफ के जवान गंभीर रूप से घायल हुए हैं और विकास दुबे फिर भी गाड़ी से बाहर निकलकर फिर पुलिस वालों से रिवॉल्वर छीनते हैं, फिर वहां पे फायरिंग शुरू करते हैं और उस मुठभेड़ में विकास दुबे का एनकाउंटर होता है।
और पुलिस वालों का यह भी बयान था कि एनकाउंटर के बाद वहां पे एम्बुलेंस बुलाई गई और विकास दुबे को अस्पताल के लिए रेफ़र किया गया, परंतु उनकी जान चली गई। मीडिया में इस चीज़ को लगभग सात बज के पंद्रह मिनट के करीब बताया गया है। जब भी कोई एनकाउंटर होता है तो सेल्फ डिफेंस के लिए पुलिस एनकाउंटर करती है। जब कभी एनकाउंटर की परिस्थिति आती है तो वहाँ पे सरकार के कुछ निर्देशों का पालन करना ज़रूरी होता है। एनकाउंटर के बाद एक रिटन रिपोर्ट या फिर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में एक रिपोर्ट तैयार की जाती है जो कि सबमिट करवानी पड़ती है। उसके बाद क्राइम स्पॉट पे इन्वेस्टिगेशन होती है, क्रिमिनल रजिस्टर तैयार किया जाता है जिसकी जांच के लिए इंडिपेंडेंस सी I D गठन की जाती है या फिर किसी और थाना के सीनियर इंस्पेक्टर को इन्वेस्टिगेशन सौंपी जाती है। यह criminal register on the basis of witness, evidences, identity scene के ऊपर की जाती है जो कि मजिस्ट्रेट के स्तर पे जांच होती है। एन एच आर सी को इन्फॉर्म किया जाता है। उसके बाद मेडिकल फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई गई, कब करवाई गई, ऑन the spot थी या उसके बाद थी, यह सारी रिपोर्ट जुडिशरी में सबमिट करवाई जाएगी। इसके बाद एनकाउंटर स्पॉट की फोरेंसिक जांच होगी। यह सारी रिपोर्ट उसी अदालत में सबमिट करवाई जाएगी जहां पर उसने पांच हत्या करने के बावजूद भी उसे अदालत ने जमानत दी। यह एनकाउंटर की परिस्थिति उस विकास दुबे को लेकर थी जो विकास दुबे सरेंडर कर रहा था। यहाँ पर आकर बहुत सारे प्रश्न चिन्ह लग जाते हैं जो कि विकास दुबे के एनकाउंटर को लेकर खड़े होते हैं। उन्हीं प्रश्न चिन्हों में से बने एक प्रश्न चिन्ह का व्याख्यान यहाँ पर। नौ बजे के करीब विकास दुबे ने सरेंडर किया। उससे पहले दोपहर के समय थाना प्रभारी प्रकाश भास्कले थे। प्रकाश भास्कले जो कि इनविजिलेटर थे महाकाल थाना के, उनको नील गांव भेज दिया गया। यह सारी प्रक्रिया बुधवार के दिन हुई और अरविंद तोमर को नया इनविजिलेटर बना दिया गया महाकाल थाना का। इस घटना के साथ दो और नाम, पहला आशा साकी जो कि इनविजिलेटर थी महाकाल मंदिर चौकी की, उनका ट्रांसफ़र महिला अपराध सेल उज्जैन में कर दिया जाता है और उनकी जगह राजेश यादव की पोस्टिंग कर दी जाती है। और जो एस I S के प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड हैं लखन यादव, उनको घटना के बाद तुरंत छुट्टी पे भेज दिया जाता है। एक घटना महाकाल थाना में और दूसरी घटना कानपुर बॉर्डर के टोल प्लाजा पर। दो तारीख को विकास दुबे ने अपनी गैंग के साथ मिलकर आठ पुलिसकर्मियों को शहीद कर दिया और अगले ही दिन उस मकान को पुलिस के द्वारा डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है।
कानून की किताब या संविधान की किताब को देखा जाए तो यह सारा काम ऑर्डर के बाद किया जाता है। इसी दिन तीन जुलाई को प्रेम शंकर पांडे और अतुल दुबे को पहला निशाना बनाया जाता है और इसके बाद बीस लोगों के नाम आइडेंटिफाई किए जाते हैं और सात के खिलाफ एफ I R की जाती है। और उसके बाद विकास दुबे के नौकर दयाशंकर को पकड़ लिया जाता है। आठ जुलाई को आमिर दुबे का एनकाउंटर और आठ जुलाई को प्रभात मिश्रा को गिरफ्तार करके नौ को उसका भी एनकाउंटर कर दिया जाता है। और इसी दिन बउआ दुबे का एनकाउंटर और दस तारीख को विकास दुबे का एनकाउंटर। देश भर में इस तरह की परिस्थितियां पहले भी देखने को मिली हैं, जिसमें महाराष्ट्र एनकाउंटर जो कि अंडरवर्ल्ड डॉन था, इसमें एनकाउंटर स्पेशलिस्ट प्रदीप शर्मा तीन सौ बारह एनकाउंटर, दया नायब तिरासी encounter, Praful Bhonsle सतहत्तर encounter, Ravindranath Ayu चौवन encounter, Sachin Bajid sixty three encounter, Vijay Salaskar इकसठ encounter. इसके बाद गुजरात में दो हज़ार दो में गुजरात राइट्स जो कि दो हज़ार दो से लेकर दो हज़ार सात के बीच में हुआ था, उसमें चार नाम बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जिनका नाम सादिक जमात दो हज़ार तीन, इशरत जहां दो हज़ार चार, सुरबुद्दीन शेख दो हज़ार पाँच, तुलसीराम प्रजापति दो हज़ार छह। उन्नीस सौ चौरासी से लेकर उन्नीस सौ पचानवे के बीच में पंजाब में भी इस तरह के काफ़ी एनकाउंटर देखने को मिले थे। दो हज़ार सत्रह में योगी आदित्यनाथ द्वारा चलाया गया क्लीन ऑपरेशन का डाटा भी कुछ इसी प्रकार का डाटा है, जो कि दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार उन्नीस के बीच का डाटा है, जिसमें पाँच हज़ार एक सौ अठहत्तर के करीब एनकाउंटर हुए, एक सौ तेरह लोग मारे गए और एक हज़ार आठ सौ उनचास लोग घायल हुए और छः सौ बयालीस पुलिसकर्मी घायल भी हुए थे। विकास दुबे के एनकाउंटर के बाद भी बारह लोग वांटेड हैं, जो कि अभी भी गेम में बाकी हैं। पूरे देश भर में यू पी एक ऐसा राज्य है जहां पर सबसे ज़्यादा क्रिमिनल रिकॉर्ड दर्ज किए जाते हैं और सबसे ज़्यादा क्रिमिनल केसेस पेंडिंग हैं। क्या इस डेमोक्रेटिक कंट्री में संविधान का कोई अर्थ नहीं है? क्या संविधान की कोई महत्ता नहीं है? क्या सारा न्याय सड़क पर ही होगा? इस तरह के भारत में क्या लगता है आपको, क्या भारत सुरक्षित रह पाएगा? क्या देश के लोग सुरक्षित रह पाएंगे? क्या है, क्या लगता है आपको इस डेमोक्रेटिक कंट्री में आम लोग सेफ रह पाएगा? संविधान के ऊपर लगे प्रश्न चिन्हों को लेकर आज इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। जुड़े रहें अपने चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।